Well, good morning, good afternoon, good evening, my dear friends. How are you guys doing? Welcome to another Thailand video. जितने भी छोटे बड़े अपडेट्स आते जा रहे हैं वो मैं आपको बताता जा रहा हूँ अपने वीडियोस के थ्रू, और आपको बस, अ, मेरा जो मकसद है वो ये कि मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँ टाइमली चीज़ों के बारे में। तो आज की जो वीडियो है बेसिकली वो चाइना के लिए ज़्यादा है, चाइना की न्यूज़ इसमें ज़्यादा है। However we want to see कि इसमें हमारे लिए क्या है। तो हम चाइना के कॉन्टेक्स्ट में ये देखना चाहते हैं कि हमें क्या इंडिकेशंस मिल रही हैं, what we anticipate कि हमारे लिए visa free शुरू होगा, कब होगा, कैसे होगा। अब जैसे कि मैंने टाइटल में लिख दिया कि अक्टूबर, अ, एक से क्या शुरू होने जा रहा है, अ, वीज़ा पॉलिसी में चेंजेस। तो बेसिकली न्यूज़ है चाइना के लिए, ठीक है। तो इनके जो पीएम थे अभी रिसेंटली उन्होंने स्टेटमेंट दी है, एक ऑफिशियल स्टेटमेंट दी है कि अक्टूबर एक से ये वीज़ा पॉलिसी में चेंजेस करेंगे चाइनीज़ टूरिस्ट के लिए, ठीक है। उसमें इंडिया का नाम इन्होंने नहीं लिया या रशिया का नाम इन्होंने नहीं लिया। तो हमें ये देखना है कि हमें क्या इंडिकेशंस मिलते हैं इससे, because, uh, इन्होंने बहुत मुंह खोल के खुले आम कह दिया कि हम इंडियन और चाइनीज़ ट्रैवलर्स को जो है टारगेट कर रहे हैं अब आने वाले टाइम में। लेकिन यहाँ पे इनको चैलेंज आ रहा है चाइना मार्केट से, because, uh, इसलिए ज़्यादा उसको अहमियत दे रहे हैं, because जितने टूरिस्ट एक्सपेक्टेड थे जब से Thailand खुला है, uh, अब तक, तो उतने एक्सपेक्टेड नंबर में नहीं आ रहे, because of course their economy is sluggish right now, down trend में है, ये जो इनकी करेंसी उसकी वैल्यू भी कम हुई है, लेबर शॉर्टेजेस हैं, बिजनेस चले गए इनके। uh, और दूसरी चीज़ ये है कि <clears throat> वो तो नहीं आ रहे, but at the same time Thailand इसलिए ज़्यादा इनको इम्पोर्टेंस या अहमियत देती है because, uh, Thailand के अंदर भी बहुत सारे बिजनेस हैं चाइनीज़, जो कि छोटे-छोटे बिजनेसेस को चाइनीज़ जो है ना फंड करते हैं, ठीक है, वो चलाते हैं। तो एक ये भी रीज़न है जिसकी वजह से ये थोड़ा चाइना को प्रायोरिटी ज़्यादा देते हैं, ठीक है। और चाइना का जो बिज़नेस मॉडल है वो ये रहा है कि कहीं से अगर छोटे-छोटे बिजनेस करके अगर दो परसेंट प्रॉफिट भी मिलता है, चार परसेंट भी मिलता है, तो ये उसको उठाने की करते हैं, ठीक है। इस तरीके से बिजनेस करते हैं। तो क्लस्टर्स में इनका बिजनेस फैला हुआ होता है, ओके। अब now coming back to the point here, एक, काउंटर आर्ग्यूमेंट भी आई है इसको लेके। मैं आपको सब इंडिकेशंस दे रहा हूँ कि क्या, एनालाइज आप भी कर सकते हैं, मैं भी कर रहा हूँ एनालाइज आपके साथ इस वीडियो के अंदर कि आपको क्या लगता है। अभी फुकेट इमिग्रेशन ब्यूरो ने, अ, रेज किए हैं concerns with, uh, with the new PM कि अगर हम चाइना के लिए visa free offer start करते हैं तो उस केस के अंदर ड्रॉबैक ये है कि जितने भी इनकी कॉल सेंटर गैंग्स हैं या इनके इलीगल बिजनेसेस हैं वो ज़्यादा फ्लरिश कर जाएंगे Thailand के अंदर, because people would use you know, um, visa free है और the tourist visa for businesses and other kind of illegal activities. तो एक ये कंसर्न है। लेकिन, uh, एट the same time अच्छी बात ये भी है कि जो फुकेट का इमिग्रेशन ब्यूरो है उन्होंने गवर्नमेंट के साथ, uh, कॉपरेट करने का फैसला लिया है, चाहे वो जो भी डिसीजन ले इसको गवर्नमेंट। तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग चांसेस तो ज़रूर मुझे देखने को मिल रहे हैं कि, uh, जो <clears throat> वीज़ा फ्री ऑफर्स हैं वो इंडिया, चाइना या रशिया के लिए भी स्टार्ट हो सकते हैं किसी भी टाइम। थोड़ा सा मुझे ये लगता है कि आ, कुछ भी कर सकते हैं बेसिकली। ये भी कर सकते हैं कि अगर आपका जो पंद्रह दिनों का visa on arrival उसे थर्टी डेज़ का कर दें, हो सकता है visa on arrival को ये फ्री कर दें, हो सकता है इंडिया को visa list of exemption countries में डाल दें। तो कुछ भी बेसिकली कर सकते हैं। डिसीजन क्या निकल के आता है उसके लिए तो हमें वेट करना पड़ेगा। और मैंने जैसे पहले भी कहा है कि रॉयल गैजेट के अंदर अगर ये चीज़, ये न्यूज़ जब तक पब्लिश नहीं करते तब तक हम किसी भी कंक्लूजन पे नहीं पहुंच सकते, ठीक है ना। तो अक्टूबर एक वो तारीख है जहाँ पे हम कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट चीज़ जो मुझे काफ़ी लोगों के सवाल आ रहे हैं यहाँ पे कि क्या जो लोग अक्टूबर में ट्रैवल करना चाहते हैं, जो कि पाँच, सात, दस, पंद्रह, बीस तारीख को जाना चाहते हैं, तो क्या हम वेट करें या हम इस न्यूज़ की वेट करें या हम वीज़ा अपना अप्लाई करें। तो उसके लिए क्या है कि basically see this is just development right now, ठीक है। अक्टूबर एक के आसपास मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि हमें कुछ मिलना चाहिए, क्योंकि अगर ये वीज़ा वेवर प्रोग्राम चाइनीज़ के लिए शुरू करने जा रहे हैं अक्टूबर एक से, then definitely India के लिए और रशिया के लिए भी साइमल्टेनियसली इनको करना चाहिए, ठीक है। अब वो होता ही नहीं होता वो बात की बात है, क्योंकि मुझे एक चीज़ और लगती है यहाँ पे, वो ये कि ये लोग क्या कर सकते हैं कि पहले एक हफ्ते अक्टूबर के पहले फर्स्ट वीक के अंदर चाइनीज़ नेशनल्स के लिए ये स्टार्ट कर सकते हैं वीज़ा वेवर प्रोग्राम, और अगर वो सक्सेसफुल रहता है या जो अगर वो कंट्रोल कर पाते हैं क्राउड को, then they might start for India and Russia as well. Following weeks के अंदर शायद वो स्टार्ट करें। तो उसमें आपको चांस नहीं लेना है, wait for the next update. जैसे मुझे जो कुछ पता लगता है तो मैं आपको ज़रूर बता दूंगा डेफिनेटली। लेकिन uh, अगर दो या पाँच अक्टूबर तक आपको कोई खबर नहीं मिलती, better that you apply for a visa and then you travel, ठीक है, क्योंकि uh, उसमें आप रिस्क नहीं ले सकते अगर आपकी ट्रैवल डेट नियर है अक्टूबर में, जो भी डेट होगी आपकी, ठीक है। लेकिन हमें कुछ पता ज़रूर लगना चाहिए लास्ट वीक ऑफ सितंबर में और फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में, ठीक है। तो मुझे ऐसा यही लग रहा है, फिर से मैं ये कहता हूँ कि हो सकता है ये पहले एक हफ्ते में चाइनीज़ टूरिस्ट के लिए <clears throat> वीज़ा वेवर प्रोग्राम स्टार्ट कर दें, उसके बाद ये रिस्पांस देखेंगे कैसा आ रहा है। रिस्पांस इनका ज़्यादा अच्छा फिर भी नहीं आएगा, दो चार परसेंट का ऊपर फ़र्क पड़ जाएगा, because अगर वो इस वक्त क्या है कि बेसिकली जैसे मैं पहले कह रहा था कि Chinese economy sluggish right now, ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है इससे अगर कोई फ़र्क पड़ेगा दो चार परसेंट का पड़ेगा, ज़्यादा नहीं पड़ेगा। जब इनको इवेंचुअली लगेगा कि हमारा जो प्लान वो पिट गया है, तो फिर ये इंडिया और रशिया के लिए भी साइमल्टेनियसली शुरू कर देंगे फॉलोइंग वीक्स के अंदर, ऐसा हो सकता है, ठीक है। मैं स्ट्रैटेजी नहीं यहाँ बना रहा, बट मेरा एक एजम्पशन है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि ऐसा भी हो सकता है, ताकि आप कुछ प्रिपेयर्ड रहें। अगर आपको मेरी बात सही लगती है तो अकॉर्डिंगली you can act, ठीक है, ये पर्पज़ रहता है। तो यहाँ पे अक्टूबर एक के लिए आप वेट करें, फिर से बोलता हूँ। और दूसरी बात यह है कि जो इमिग्रेशन ब्यूरो है Thailand को, उन्होंने एक कंसर्न और भी रेज किया है कि they want to get prepared for it now.
They want to deploy more immigration counters at the airport, all the airport check points, ठीक है। क्योंकि पहले इन्होंने एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ Thailand को रिक्वेस्ट की थी, अपील की थी इमिग्रेशन ब्यूरो ने कि हमें इमिग्रेशन काउंटर्स जो है लगा के दिए जाएं और नहीं, लेकिन इन्होंने इनको डिनाई कर दिया किसी रीज़न की वजह से। तो अब इन्होंने नए पीएम से ये भी अपील की है कि in order to accommodate a large gathering of the crowd we should have more provisions for immigration counters at the airports, all the check points. तो ये था छोटा सा अपडेट आज की इस छोटी सी वीडियो में। तो कहना मुझे यही था बेसिकली कि अक्टूबर एक तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कुछ न्यूज़ है चाइना के लिए, हालांकि हम क्या एंटिसिपेट कर सकते हैं उसकी मैंने बात की है, ठीक है ना। और जैसे कोई और नया अपडेट आता है बीच में तो डेफिनेटली आपको पता है कि वीडियो सबसे पहले आ जाती है। तो फटाफट से इस अपडेट को भी शेयर करते हैं सबके साथ, वीडियो को लाइक करते हुए जाएं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें and stay tuned for more Thailand updates through my channel. Good bye and take care.